जुलाई इस साल तभाई मचा दूँगा ऐसा पढ़ूँगा कि घरवाली प्राउट फील करके बोलेंगे कि मेरा बेटा 90 प्लस लेके आया है सितमबर अभी तो केवल दो महिने निकले हैं और एक्जाम आने में 6 महिने बाकी है अब 10 घंटे वाला ऐसा टाइम टेब बनाऊगा न कि 80% डिस्कोर करने से कोई नहीं रोख पाएगा यार पढ़ने का मन तो भूत करता है लेकिन सर्दी में विस्तर से निकल लेगी हिम्मत नहीं होती धूप में बैटके पढ़ता हूँ तो गर्मी लगती है और रूम में बैटके पढ़ता हूँ तो सर्दी लगती है जनवरी आज नए साल का पहला दिन है और आज मैं प्रॉमिस करता हूँ कि अब एक भी सेगंड बरबाद नहीं करूँगा ये जो दो महने बचाया है ना पंद्रा पंद्रा घंटे पढ़ूँगा और बचा हूँआ स्लेबस पूरा करूँगा 70 परसेंट तो कहीं नहीं जा रहे फर वरी यार तैयारी तो नहीं कर पाया लेकिन इंपोर्टेंट क्वेश्चन को तो गोल के पी जाओँगा कम से कम फरस्ट दैव स्कोर करी सकता हूँ एक्जाम के एक हफते पहले किस ने बनाई यार यार यैर पढ़ए और क्या मिल जाएगा पढ़के जिसको देखो पढ़ने के लिए बोल रहा है अब क्या जान देतूँ क्या एक्जाम के दो दिन पहले यार बड़ी टेंशन हो रही है ना सलेबस पूरा गरपाया और ना important question याद हो रहे कम से कम point तो याद रखी लेता हूँ एक्जाम में कुछ तो बना के लिखी दूँगा यार एक्जाम में यार एक question तो देखा था लेकिन याद नहीं आ रहा बाकि देखो उपको भी चेक करने वाला मार्किंग कैसे करता है रिजल्ट के दिन अब मैं नहीं बताऊँगा कि रिजल्ट के दिन इस बन्दे का क्या हाल हुआ होगा इसको भूक नहीं लगी या फ्रेश नहीं हुआ होगा कुछ भी हो सकता है कुछ भी हो सकता भाई पूरी साल बिस्तर में गुजगुज के वेब सीरीज देखने में निकाल दी इसने और रोज अपने मोवाईल पर उगली फिरा के गुदगुदी करता रहता था सुबह शाम दोपर रात में जब देखो हालत खराब क्यों नहीं होगी साल बर से हर काम करता आया है पढ़ाई के अलावा माबापने हर जिम्मेदारी लेके केवल एक काम दे रखा था इसको पढ़ाई करने का और इसने पढ़ाई को छोड़ कर बाकी सब काम किया किताबे सामने रखके ख्याली पुलाव बनाता रथा था और ब्लेम किस पर जाता है इसकोल में पढ़ाई नहीं सही हुई टीचर जल्दी जल्दी पढ़ाता था सर्दी जदा थी, गर्मी जदा थी, लाइट चली गी थी, नीद नहीं आई दो कोड़ी के बहाने और रिजल्टी भी दो कोड़ी का और थोड़ा सा अपने माबाप की आँखों में जहांक लोगे न तो भाई अभी भी तुमारे पास टाइम है तुम इरादा तो बनाओ, टाइम ही टाइम है छे गंटे सोने के, दो गंटे खाने पिरे नाने दोने के फिर भी 16 गंटे बचे हैं, ये गंटा रेस्ट का और निकाल दो 15 गंटे बचे, क्या करते हो इन 15 गंटे में? बाबू सोना का रोना दोना, पूरे साल से करते आयो थोड़े दिन और रुख जाओ, फिर कर ले ना बिरमियों की छुट्टी होना पैसे भी पूरे साल बर तो छुट्टी मना रहे थे ना अभी से इतने कैजूल बन गए, तो तुमारे सपनों की कैजूल्टी तो होई जाएगी ना अरे पढ़ी थो रहे थे पूरे साल, कोई कंपनियों नहीं चला रहे थे सुनना अच्छा नहीं लिग रहा ना अगर ये भी नहीं सुन पाए ना, तो लोगों के कमेंट को क्या सुनोगे तुमारे गार्जियन्स बड़े प्राउड से बोलता हैं सबको कि मेरा बच्चा इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल में पढ़ता है मेरा बच्चा इंगलिस मीडियम में जाता है उनको विचारों को क्या पता कि उनका बेटा इंटरनेशनल इंगलिस वेब सीरीज देखता है रजाई में दुबक के क्या है ये मतलब ये सर्दी खा जाएगे क्या और ये मोबाइल में कोई इमर्जेंसी है क्या और किताबों में किसी ने प्याज रख दिया है क्या कि पढ़ते टाइम आखे बंदो जाती है बुरा लग रहा है न बट मैं गारेंटी लेता हूँ कि इतना बुरा नहीं लग रहा तुम्हे जितना खराब रिजल्ट आने वारे दिन लगेगा सुधर जाओ बेटा अभी भी टाइम है मॉटिवेशन क्या काम करेगा यार मॉटिवेशन के बाद तो तुम्हें हिप-अप चाहिए ऐसे ऐसे वीडियो देखते हो न कि रिकमेंडिट में भी वही आता है अजार मॉटिवेशन वीडियो देख डालो जब तक उनको apply नहीं करोगे न real life में कुछ नहीं मिलने वाला कुछ नहीं बदलने वाला अभी 15 के होगे 20 के होजाओगे 20 के होगे 25 के होजाओगे 25 के होजाओगे 35 के होजाओगे 50 के होजाओगे कुछ भी नहीं बदलने वाला यार बस mobile में net का recharge नहीं करा पाओगे क्योंकि काभील ही नहीं बन पाओगे अभी तो free का मिल रहा है ना इसलिए daily का target है वही 1GB का, netGB का, 2GB का और तुमारा target ही ही है कि इसको खतम करके सोना है, चाहे कुछ भी download करना पड़े, कुछ भी मतलब कुछ भी मैं क्यों बोलता हूँ यार, ये mobile दुश्मन है तुमारा क्योंकि सो में से 20 लोग ना इसको साइडंग से काम में ले रहे, वाकिके 80% ने वो बरबाद हो रहे है वो बंदा बरबाद हो रहे है जो सपने देखता है लेंबर गिनी के, वो हमेशा वीडियो देखता रहेगा कभी नहीं आने वाली बेटा लेंबर गिनी तो एलन मस्क का नाम सुना है किसने उनको बताया नहीं कि रोकेट कैसे बनाना है खुद पढ़ भढ़ के सीखा है वो भी खेल सकते थे ना मोबाईल में ठुल्लू गेम्स अरे अब तो खेल सकते हैं ना वो बट इट्स यूजलेस समय को मजबूर मत करो बूरा बनने पर समय है अभी समझाओ किताबे सबसे अच्छी दोस्त है तुमारी भले ही ब्लैक और वाइट है पर तुमारी जिंदगी रंगीन करके छोड़ेगी एक बार दिल लगा के देखो और जो यह बोलता है ना कि कुछ बढ़ा करने के लिए पढ़ाई करना जरूरी नहीं है तो भाई कान खोल के सुन ले ना बिना पढ़े कोई बढ़ा नहीं बनता उसको पढ़ना पढ़ता है, सीखना पढ़ता है भले ही उसका टोपी का लोगो फील्ड अलगो जब भुखार चड़ती है ना तो रोता हुआ किसके पास जाता बनता डोक्टर के बास ना और अगर वो दवा देने वाला डोक्टर भी ना वो अगर ठीक से पढ़ाई नहीं किया होता और अगर वो आपको बुखार के बदले दस्त की गोली देते, तो क्या हाल होता अगर वो ऐरोप्लेन मनाने वाला थोड़ी सी गलत कैल्कुलेशन कर लेता तो क्या होता, आज आता ना जमीन पर छोटी-छोटी चीजे मैटर करती है यार और ये जो पढ़ाई करने का टाइम है ना वो तो बहुत मैटर करता है पेरेंट्स बेवकूफ है क्या यार जो तुमें पढ़ने के लिए बोलते हैं कुछ सीखने के लिए बोलते हैं काबिल बनने के लिए बोलते हैं क्योंकि भाई उन्होंने तुमसे ज्यादा जिनकी देखी है तुमसे ज्यादा स्ट्रगल किया है उन्होंने और वो तुमको उन सबसे बचाना चाहते हैं जो उन्होंने फेस किया है और तुम हो कि ये सोचते हो कि क्या पढ़ाई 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 लगार खिस अपने अभी भी टाइम है मेरे भाई तुमें भी नहीं पता कि तुम इस बचेवे टाइम में कितनी महनत कर सकते हो क्योंकि तुमने कभी इतनी महनत करी नहीं इस बार मेरे कहने पे करके देखो यकीन नहीं होगा खुद पे कि तुम इतने कम टाइम में इतना अच्छा स्कोर कर सकते हो तुम एक दर्वाजे के पास खड़े हो, दर्वाजे के उस पार सक्सेस है, और जो ताला लगा है ना, उस दर्वाजे पर वो पढ़ाई नाम की चाबी से खुलता है, समझ गए? पढ़ाई नाम की चाबी से खुलता है वो दर्वाजा, आई बात समझ में? तो इस वीडियो को मार्क करो और जब भी पढ़ने से मन इधर उदर भागे ना तो एक बार आके जरूर सुनना इसको और हमेशा एक चीज याद रखना अगर उसको याद रखो के तो और कोई मॉटिवेशन की जरूरत नहीं पड़ेगे कि देश में अपना नहीं बलकि दुनिया मेना मेहनत करके दुनिया में देश का नाम करना है जैहिंद वन्दे मात्रम